Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव 2022 के लिए बीते कल चौथे चरण में मतदान हुए। मतदान के दौरान कई तरह के विवाद भी सुनने में आए और ऐसा ही विवाद EVM के साथ छेड़छाड़ का था। कुछ जगहों पर EVM खराब होने या EVM के साथ छेड़छाड़ होने की खबरें सामने आई। रिपोर्ट के मुताबिक लखीमपुर खीरी जिले की सदर विधानसभा सीट के एक बूथ पर कुछ शरारती तत्वों ने EVM मशीन में फेविक्विक डाल दिया, जिसके कारण करीब डेढ़ घंटे तक मतदान नहीं हो पाया। ये घटना कादीपुर सानी पोलिंग बूथ पर हुई। जो जानकारी मिली है उसके आधार पर आपको बता दें, एक मतदाता ने इस बात की पुष्टि करते हुए बताया है कि किसी शख्स ने EVM पर फेविकॉल डाल दिया, जिसके कारण बटन नहीं दबा। इस मामले को लेकर पूर्व विधायक और लखीमपुर सीट से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी उत्कर्ष वर्मा ने कहा, किसी ने शरारत करके हमारे पहले नंबर वाले बटन पर यानी साइकिल के बटन पर फेविक्विक डाल दिया, जिसके कारण साइकिल का बटन नहीं दब रहा था। सेक्टर मजिस्ट्रेट से जो भी जानकारी मिली उसके मुताबिक पहले नंबर का बटन नहीं दब रहा था। हमने तुरंत शिकायत की, जिसके बाद चुनाव आयोग ने कार्यवाही की और इस दौरान करीब डेढ़ घंटे तक वोटिंग रुकी रही। सपा प्रत्याशी ने आगे ये भी कहा, हमारी मांग है कि जिसने भी इस तरह की हरकत की है उसके खिलाफ कार्यवाही की जाए। आरोपी की तस्वीर सीसीटीवी में कैद हो गई होगी और इन्हीं तस्वीरों के जरिए उसे पकड़ा जाए। इस पूरे मामले पर पुलिस का कहना है, हमारे पास एक शिकायत आई थी कि EVM मशीन में ग्लू लगाकर किसी विशेष पार्टी के बटन को चिपका दिया गया है। EVM मशीन को बदल दिया गया है। मतदान शांतिपूर्वक चल रहा है। आरोपी व्यक्ति के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर कार्यवाही की जा रही है। आपको बता दें, लखीमपुर खीरी वही जिला है जहां पिछले साल तिकुनिया क्षेत्र में चार किसानों की गाड़ी से कुचलकर हत्या कर दी गई। इस मामले में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्रा मुख्य आरोपी हैं। Next9newsNation की रिपोर्ट।